दोस्तों, मैंने दो फ़िल्में देखी, एक तो आज रिलीज़ हुई fighter और एक कल देखी थी neru, mohanlal सर की। तो दोस्तों, दोनों पिक्चरों के बारे में मैं वैसे इतना ही कहूँगा कि अगर आप fighter का प्लान बना रहे हैं छब्बीस जनवरी के पर्पज से तो मैं ये कहूँगा कि ये कम मसालेदार फ़िल्म है, लेकिन अच्छी फ़िल्म है। मसालेदार का मतलब ये नहीं कि इसमें ज़बरदस्ती का ड्रामा डाला गया है। मतलब मेरे को ये फ़िल्म अच्छी लगी। आप इसे एक बार देखेंगे तो तसल्ली, रिलैक्स मोड वाली फ़िल्म है। रिलैक्स मोड से देखेंगे तो शायद ये फ़िल्म आपको अच्छी लगे। इसमें ज़बरदस्ती का एक्शन नहीं है, ज़बरदस्ती का मेलो ड्रामा नहीं है और ज़बरदस्ती की हवाबाजी या जैसे साउथ की फ़िल्मों में होता है उस तरह का भी नहीं है। स्टोरी ऐसी है कि ज़्यादा एक्शन नहीं है, लेकिन जो स्टोरी चल रही है वो मेरे को अच्छी लगी। और ख़ास करके hritik roshan और Deepika Padukone की जो केमिस्ट्री है, उनकी जो वन लाइनर डायलॉग है एक दूसरे को ताना मारते हुए, वो मेरे को सबसे ज़्यादा अच्छे लगे। बात करें neru की, तो neru ज़्यादा अच्छी है fighter फिल्म से। neru में क्या है कि एक अंधी लड़की है जिसको इंसाफ चाहिए, उसके साथ कुछ गलत हुआ है और mohanlal सर उसे कैसे इंसाफ दिलाते हैं ये देखना वास्तव में दिलचस्प है। और ये इतने अच्छे तरीके से रिप्रेजेंट किया है कि मर्यादा भी रही लड़की की और सस्पेंस भी रहा। तो ये फिल्म तो मैं एक बार में दे गया। इसमें भी ड्रामा और ओवर एक्टिंग और ये साउथ का जो मसाला होता है वो कम था, लेकिन उसके बाद भी ये film starting to the end emotional भी करेगी, लॉजिकली पॉइंट भी करेगी और जो कोर्ट के रूम में जो होते हैं सबूत अबूत वाली ये सारी चीज़। तो अगर बेटर की बात करें तो neru फिल्म ज़्यादा अच्छी है fighter से, लेकिन fighter फिल्म ऐसी है क्योंकि आज छब्बीस जनवरी है तो दिल नहीं मानेगा नहीं, फिल्म देखना ही पड़ेगा आपको, मज़ा आएगा देखने में। लेकिन उस लेवल का जो पेट्रोलिज्म होता है, जो मसाला चाहिए हमें छब्बीस जनवरी पंद्रह अगस्त को, जैसे कि गदर फिल्म थी, उस टाइप का मसाला इस फिल्म नहीं है। तो अगर आप थोड़ा सा रियलिस्टिक अप्रोच लेके अगर फिल्म देखने जा रहे हैं तो आपको बहुत ज़्यादा अच्छी लगने वाली है। तो ओवरऑल ओवरऑल अगर दोनों फिल्मों की बात करें तो neru पहले नंबर पे आएगी जो ज़्यादा अच्छी है fighter से, और fighter की अगर कंपैरिजन करें पठान से या वैसी बेतुकी फिल्मों से तो fighter थोड़ी सी ज़्यादा अच्छी है। तो ओवरऑल ओवरऑल fighter आप अगर हो हल्ला मौज मस्ती या मज़े के पर्पज़ से देखने जा रहे हो तो शायद थोड़ा सा फीकापन रहे, लेकिन आप एक अच्छी फिल्म देखने जा रहे हो तो आप निराश नहीं होगे। तो दोस्तों बस इतना ही कहना दोनों फिल्मों के बारे में। जय हिंद, वंदे मातरम।